कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपकी GS की क्लास नंबर सिक्स है, क्योंकि मैंने मॉर्निंग में आपको आज क्लास नहीं दे पाया था। और इसका ये मतलब होना चाहिए कि नाइट में भले ही तीन बज जाए, आपको दो बज जाए, आज ही खत्म करना है, क्योंकि कल फिर दूसरी वीडियो आएगी, आप पे बर्डन हो जाएगा, क्योंकि आज थोड़ा सा लेट हो गया। अभी वीडियो बनाने में ही सात बज के तीस मिनट हुए हैं, तो सोच लीजिए थोड़ा सा डिले हो गया, इसलिए वीडियो का जो ड्यूरेशन होगा वो लेंदी नहीं होगा। इसके अलावा दूसरी चीज़ सुनना, आपका आज की जो क्लास है इसमें आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी एंड हो जाएगा, यानी अब इसके बाद जो GS की कक्षाएं चलेंगी उसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं पढ़ाई जाएगी, ठीक है। Indian geography and polity class number twelve तक एंड हो जाएंगे, यानी जैसे छह क्लासेस हुई हैं, बारह क्लासेस आने तक पॉलिटी एंड ज्योग्राफी एंड। कितना कहा मैंने? तीस क्लासेस कहा, बारह में दो सब्जेक्ट निपट गए, बचा कितना? इकोनॉमी। इकोनॉमी तो बहुत छोटा है, इकोनॉमी के साथ हिस्ट्री का सेक्शन थोड़ा लेंदी होता है, तो तीस क्लासेस तक संयम और धैर्य के साथ पढ़ाई कीजिए। मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं ये बहुत अच्छा, बहुत उपयोगी सीरीज साबित हो सकता है, और जिन छात्रों को पहले से चीजें आती हैं उनके लिए तो और भी बेहतर ही हो जाएगा, ठीक है। तो हम 30 क्लासेस में अगर इतना कर पाते हैं तो 30 नंबर की GS में से अगर जो टोटल आने वाली है उसमें 20 नंबर, 15 से 20 नंबर अगर भी यहाँ से आते हैं, किससे? इन क्लासेस से, 30 क्लासेस, तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, मतलब एक बहुत बड़ा अपने आप में क्या है, आपके लिए बेनिफिट है। इसके साथ ही जो करंट अफेयर की कक्षाएं हैं, एक दो, दो तीन क्लासेज वो मैं कराऊंगा, तो आपका ठीक ठाक उसमें क्या बन जाएगा, एवरेज बन जाएगा, ठीक है। तो आज छह टॉपिक नहीं हो पाएंगे बच्चों, थोड़ा लेंदी हो जाएगा। पहला टॉपिक लिखो आप, सौरमंडल। अक्सर देखा होगा पेपर में इससे प्रश्न पूछा जाता है, यानी सौरमंडल से क्या होता है, प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन लिखिए, सर्वप्रथम किसने यह बताया कि सूर्य के चारों ओर, यानी सूर्य केंद्र में है और पृथ्वी इसकी परिक्रमा करता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन लिखो, किसने, पूरा लिखना बच्चों, आप ये खुद ही लिख सकते हो, ठीक है। किसने सर्वप्रथम यह बताया कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है, सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है, वह पृथ्वी इसके चारों ओर क्या करती है, चक्कर लगाती है। किसने सर्वप्रथम ये बताया, ठीक है। ये इस तरीके से पृथ्वी इसके चारों ओर क्या लगा रही है, चक्कर लगा रही है, ये अर्थ है, ठीक। इस तरीके से इसके अराउंड घूमती है। तो आपने क्वेश्चन लिख लिया होगा, किसने सर्वप्रथम यह बताया कि सौरमंडल के केंद्र में सूर्य है, वह पृथ्वी इसके चारों ओर चक्कर लगाती है। ये वैज्ञानिक का नाम था बच्चों कॉपरनिकस, ठीक है, कॉपरनिकस, कॉपरनिकस, ठीक है। सबसे पहले इसने ये बताया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। इसके अलावा सबसे सभी जितने भी ग्रह हैं, सर्वाधिक घनत्व किसका है, लिखो, सर्वाधिक डेंस घन, ठीक है, सर्वाधिक घनत्व वाला, घनत्व वाला ग्रह ये है बच्चों पृथ्वी। इसका घनत्व सर्वाधिक क्या है माना जाता है, इसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। और एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जहां से पेपर में क्वेश्चन आता है, तो एक क्वेश्चन, एक तो ये लिखो आप लोग, पृथ्वी का संगठन किस किस से बना है, ठीक है, यानी पृथ्वी में बेसिकली क्या क्या पाए जाते हैं ये लिखो अगर क्वेश्चन आए। इसमें सबसे ज्यादा पाया जाता है बच्चों लोहा, लगभग थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। इसके अलावा इसमें पाई जाती है ऑक्सीजन और सिलिकॉन, ये तीन चीजें इंपोर्टेंट है, लोहा, oxygen and silicon, ठीक है, ऑक्सीजन एंड सिलिकॉन। अगर कभी क्वेश्चन ये आता है कि पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है, तो आपका आंसर होना चाहिए लोहा, यानी इसका संगठन ये जो बना है जिस चीज से, फिर ऑक्सीजन, फिर इसके बाद सिलिकॉन। अब जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ वो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है इस टॉपिक से, इस सिलेबस में भी दी है, इससे अगर आपका काम बन गया तो बन गया समझो, ठीक है, फिर इससे अलावा आने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। लिखो, सूर्य से, सूर्य से दूरी के क्रम में, दूरी के क्रम में ग्रह, यानी जितने भी हमारे ग्रह हैं वो सूर्य से दूरी के क्रम में कैसे सजेंगे, ठीक है। देखो सबसे पहले आता है बुध, यानी सबसे नजदीक कौन सा हो गया, बुध हो गया। बुध के बाद जो आता है बच्चों शुक्र आता है, ये सीरीज पूरी रट जाना, ठीक है। इसके बाद आता है पृथ्वी, यानी अर्थ हमारी, यानी सबसे पहले बुध, शुक्र, पृथ्वी, इसके बाद मंगल, बृहस्पति, शनि लिखो, ठीक है, मंगल, बृहस्पति और शनि। बाकी तो यूरेनस वगैरह तो वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इसी से पूछता हूं, ठीक है। यानी बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति और शनि, लास्ट के दो लिख लो, यूरेनस एंड नेपच्यून, ठीक है। यूरेनस, एक यूरेनस लिखो, एक नेपच्यून लिखो, ये हो गया आपका, ठीक है। यानी आपका जो सूर्य से दूरी का क्रम, यानी सबसे नजदीक कौन सा है पूछेगा बुध, उसके बाद शुक्र, उसके बाद पृथ्वी। जैसे भी पूछता है आप इस सीरीज को रट जाओ, ठीक है। कभी पूछेगा पृथ्वी किन दो ग्रहों से के बीच है, तो आंसर होगा शुक्र और मंगल, ठीक है। तो इस सीरीज को पूरी याद करके जाना, और सबसे दूर पूछेगा तो कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा नेपच्यून, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस एंड नेपच्यून। अब याद रखना है बच्चों, सबसे छोटा ग्रह अगर आपसे कभी पूछता है तो वो कौन सा है, बुध। तो इसके नीचे लिखो सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह, सबसे ये खासकर पुलिस वालों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है, बुध। और ये पूछता है कि सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है, शुक्र, ठीक है। सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है पूछता है, तो क्या हो जाएगा अपने आप में, शुक्र ग्रह जो है सबसे ज्यादा क्या है अपने आप में चमकीला, ये भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद देखना सबसे बड़ा व सबसे भारी ग्रह अगर आपसे पूछता है तो हो जाएगा बृहस्पति, ठीक है। ये लिखो सबसे भारी प्लस बड़ा ग्रह कौन सा है पूछता है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बृहस्पति हो जाएगा, ठीक है। सांझ का तारा या भोर का तारा, यानी इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार किसको बोला जाता है, शुक्र को, ठीक है। यानी आप लिखो सांझ का तारा, इवनिंग का, सांझ का तारा या सायंकाल का तारा, ठीक है, या मॉर्निंग स्टार यानी भोर का तारा जो बोलते हैं वो किसको बोला जाता है अपने आप में, शुक्र को बोला जाता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन इंपोर्टेंट होते हैं। सायंकाल का तारा है, सुबह का तारा कौन सा है, शुक्र है, ठीक है। सुबह का तारा मॉर्निंग स्टार, सुबह का तारा, ठीक है। और इसी शुक्र को बोला जाता है पृथ्वी की बहन, ठीक है, अर्थ सिस्टर, पृथ्वी की बहन कौन सा जो है अपने आप में ग्रह कहलाता है, वो क्या हो जाएगा बच्चों, शुक्र ग्रह हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट अपने आप में क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत अगर कोई पूछता है, नाभिकीय संलयन लिखना है, ठीक है। देखो सूर्य की ऊर्जा कैसे बनती है, कैसे रिलीज होती है, उसमें वो जो प्रोसेस होती है नाभिकीय संलयन बोलते हैं। अब क्या होता है क्या नहीं होता अभी छोड़ देना इसी को, वनडे एग्जाम में संलयन, ठीक है, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, इस टाइप से आपके ऑप्शन आएंगे, तो ये नाभिकीय संलयन इसका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। इसके अलावा कभी-कभी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि सूर्य ग्रहण कब लगता है, जब चंद्रमा जो होता है ना बच्चों सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है तो सूर्य ग्रहण लगता है, ठीक है। तो लिखो, ये भी पूछा जाता है कभी-कभी सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण में क्या होगा, जब चंद्रमा किसके मध्य आएगा, सूर्य और पृथ्वी के मध्य। सूर्य तो अपनी जगह है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य आता है तो उसको बोलते हैं सूर्य ग्रहण लगता है उस टाइम पे, ठीक है। और हमेशा याद रखना बच्चों, ये सूर्य ग्रहण से क्वेश्चन पूछता है और अमावस्या के ही दिन क्या लगता है अपने आप में सूर्य ग्रहण, ठीक है। तो सूर्य ग्रहण कब लगता है पूछेगा तो अमावस्या के दिन क्या लगेगा, सूर्य ग्रहण लगेगा। इसी तरीके से एक और चीज आती है आपकी, वो आती है कौन सी, एक खगोलीय दूरी किस किसके बीच होती है, यानी एक, एक, एक खगोलीय एकक दूरी किसके बीच की दूरी है, पृथ्वी व सूर्य के बीच की दूरी, ठीक है। लिखो एक खगोलीय एकक दूरी किन दो के बीच की दूरी है, एक खगोली, एक खगोली एकक दूरी, ये है बच्चों किसके बीच, सूर्य और पृथ्वी के मध्य। लिखो सूर्य प्लस पृथ्वी के मध्य जो है ये एक खगोलीय दूरी बोला जाता है इसको, ठीक है। सूर्य और पृथ्वी के मध्य ये इंपोर्टेंट अपने आप में होता है, ठीक है। अब कभी-कभी नोट करके लिखना किन दो ग्रहों के उपग्रह नहीं है, सैटेलाइट नहीं है, ठीक है। तो लिखो बुध व शुक्र के उपग्रह नहीं है, बुध व शुक्र के उपग्रह नहीं है, ठीक है। अगर कभी ये पूछता है कि किन दो ग्रहों के उपग्रह नहीं है तो बुध और शुक्र उसमें कॉम्बो में आ जाएगा, ठीक है। सर्वाधिक गर्म ग्रह भी कौन सा है अपने आप में, शुक्र है, और सर्वाधिक ठंडा कौन सा, वरुण है, ठीक है। ये सर्वाधिक गर्म भी है, इसका टेम्परेचर सबसे ज्यादा है। सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है, शुक्र, और सबसे ठंडा लिखो वरुण, क्योंकि सबसे दूर है वो, सबसे ठंडा ग्रह पूछता है तो वरुण हो जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सिलेबस का भी चैप्टर है। इसके अलावा बच्चों एक पॉइंट आपका यहां से और आता है, चारों ओर वलय, ठीक है, रंग रिंग किस ग्रह के हैं, शनि लिखो, चारों ओर वलय किस ग्रह के हैं। तेज पढ़ाने का यही उद्देश्य सिर्फ रिवीजन कराना है, ठीक है, कोई समझाना वगैरह यहाँ पे नहीं है। चारों ओर वलय के हैं शनि के। एक मोस्ट इंपोर्टेंट लिखो, क्षुद्र ग्रह जो होते हैं ना बच्चों, एस्ट्रॉइड, वो किनके मध्य पाए जाते हैं, लिखो क्षुद्र ग्रह, ठीक है, इसको बोला जाता है बच्चों एस्ट्रॉइड, लिखो एस्ट्रॉइड, ये पाए जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एस्ट्रॉइड किन के मध्य पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं बच्चों मंगल व बृहस्पति के मध्य, ठीक है। लिखो मंगल प्लस बृहस्पति के मध्य क्या पाए जाते हैं? क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। ये भी अपने आप में क्या रहता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों एक चीज याद रखना, चंद्र ग्रहण कब लगता है? जब पृथ्वी आ जाती है सूर्य व चंद्रमा के बीच, ठीक है। लिखो चंद्र ग्रहण, चंद्र ग्रहण कब लगता है? जब पृथ्वी किसके मध्य आती है? सूर्य व चंद्रमा के मध्य के मध्य आती है, तो कौन सा लगता है वो? चंद्र ग्रहण। अब एक क्वेश्चन दो, दो बार बहुत आता है, ठीक है। तीन जनवरी की डेट ऐसी होती है बच्चों जब हमेशा याद रखना सूर्य, एक दो डेट आती है, तीन जनवरी और चार जुलाई, ठीक है। तीन जनवरी को क्या होता है याद रखना, सूर्य जो होता है और जो पृथ्वी होती है इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होती है बच्चों वो निकटतम होती है। और चार जुलाई को सर्वाधिक लिखो, सन व अर्थ के बीच निकटतम दूरी, निकटतम होते हैं, ठीक है, निकट सन अर्थ, सन व अर्थ निकटतम लिख दो, ऐसे समझ जाओगे। ठीक है, यानी इन दो सबसे ज्यादा क्या होता है, नजदीक होते हैं, किस तिथि को होते हैं तब पूछेगा तो आपका तीन जनवरी और चार जुलाई सन व अर्थ यानी पृथ्वी व सूर्य सबसे दूर होते हैं, किस तिथि को पूछेगा तो आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर चार जुलाई हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, इसको अपने आप में मतलब आपको इसको सही से तैयार करना है, ठीक है। यानी हम फालतू की चीजें नहीं पढ़ने वाले हैं, तो सौरमंडल वाले चैप्टर से इतने से अगर आपका आ गया तो समझ लो कि आपका वहां पर क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। अब एक दो क्वेश्चन नोट करके लिखो, पहले छूट गए थे, नोट करके लिखना। हार्स अक्षांश किसको कहते हैं? घोड़ों से संबंधित, ठीक है, हार्स अक्षांश बोलते हैं इसको, तीस डिग्री के आसपास का इलाका, एक ही नोट कर दो और अक्षांश। दूसरा लिखो, पृथ्वी पर सबसे उच्चतम ताप किन अक्षांश पर पाया जाता है? पृथ्वी पर सबसे उच्चतम ताप ये पाया जाता है बच्चों लगभग 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश लिखना। क्यों उत्तरी अक्षांश, दक्षिणी क्यों नहीं लिखा यहाँ पे? दक्षिणी में क्योंकि वैसे ही इस अक्षांशों पे देखोगे समुद्री भाग ज्यादा है, जबकि 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पे देखोगे लैंड वाला भाग ज्यादा है, यानी भूमि वाला भाग ज्यादा है। और भूमि हमेशा याद रखना जल्दी गर्म होती है और जल्दी ठंडी होती है, जबकि जो समुद्र होता है वो देर से गर्म होता है और देर से ही क्या होता है, ठंडा होता है, ध्यान रखना, ठीक है। अगला लिखो, सबसे तीव्र वर्षा करने वाले बादल कौन से होते हैं? सबसे, ऐसे लिखो, सबसे तीव्रता यानी जिसकी इंटेंसिटी सर्वाधिक होती है वाले बादल। बादल के जो अलग अलग टाइप होते हैं ना, उसमें से इनका नाम है जिसके सबसे तीव्र होती है बारिश, इसको बोलते हैं वर्षा स्तर यानी निम्बो स्ट्रेटस, ठीक है। ऐसे लिखो वर्षा स्तरी, निम्बो बोलते हैं इसको, ठीक है, यानी निम्बो स्ट्रेटस, ठीक है, स्ट्रेटस यानी वर्षा स्तरी, निम्बो बोलते हैं इनको। और सबसे ऊंचाई पे कौन से बादल होते हैं लिखो, सबसे ऊंचाई पर कौन से बादल पाए जाते हैं, ठीक है, यानी अलग अलग हाइट पे पाए जाते हैं, इसको बोला जाता है बच्चों पक्षाभ स्तरी। क्या बोला जाता है? पक्षाभ स्तरी। तो आपका इसी के साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी क्या होगी, आपकी एंड होगी, ठीक है। वर्ल्ड ज्योग्राफी के क्वेश्चन इतने से बन गए तो बन गए, इसके अलावा फालतू मैं नहीं पढ़ाने वाला हूं, अगर कोई काम बनने वाला होगा इससे बन जाएगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टाइम पे जब भी देखेंगे इंडियन ज्योग्राफी देखेंगे, और मेरी कोशिश है कि बारह क्लासेस तक आपकी पॉलिटी एंड ज्योग्राफी पूरी ही कंप्लीट हो जाए। फिर बताओ कितनी ज्यादा क्लासेस हैं, फिर भी हमारे पास अट्ठारह क्लासेस बचती हैं। इकोनॉमी का सेक्शन बहुत छोटा है, तीन चार पांच क्लासेस क्या है, पांच क्लासेस अधिकतम। हिस्ट्री का है थोड़ा लेंदी, वो भी हम कर लेंगे, तो घबराना नहीं है, डटे रहना है, ठीक है, अपनी मेहनत पे। तो नेक्स्ट टॉपिक आप लोग आज का सेकंड लिख लीजिए पॉलिटी के अंदर, ठीक है। हमेशा क्वेश्चन आता है फंडामेंटल ड्यूटी। पहला क्वेश्चन आएगा मूल कर्तव्य भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? इक्यावन के ए में, ठीक है। ये अनुच्छेद यानी आर्टिकल किसमें है, अनुच्छेद बोलते हैं इसको, ठीक है। मूल कर्तव्य अगर आपसे पूछता है किस अनुच्छेद में है, आर्टिकल इक्यावन के। दूसरा पूछेगा मूल कर्तव्य किस भाग में है, चार का ए, फोर का क, यानी ये क्या है, संविधान का भाग है, ठीक है। मूल कर्तव्य की संख्या कितनी है पूछेगा तो बता देना ग्यारह है, ठीक है। मूल संविधान में इनकी संख्या पूछ देगा, यानी जब जुड़े थे स्टार्टिंग में, मूल संविधान में जब इसको जोड़ा गया था कितने थे, दस थे, ठीक है। और वर्तमान में कितने हो गए, ग्यारह हो गए, ठीक। अब ये जो जोड़े गए थे मूल कर्तव्य कब जोड़े गए थे, कब जोड़े गए थे लिखो, जोड़े गए, ये जोड़े गए बच्चों बयालीसवां फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के द्वारा, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए। किस समिति की सिफारिश पे पूछता है समिति, तो लिखो सरदार स्वर्ण सिंह, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पे इनको जोड़ा गया, इसको भी ध्यान रखना, ठीक है। यानी इसके अलावा एक और पॉइंट आपको याद रखना है, सरदार स्वर्ण सिंह जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य है, ग्यारहवां वो कौन सा है, ग्यारहवां मूल कर्तव्य ये जोड़ा गया था बच्चों छियासीवां, एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 के द्वारा, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। और इसमें कहा गया था 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, माता पिता का ही दायित्व होगा, वर्ष तक के बच्चों हेतु माता पिता जो उसके जो पेरेंट्स हैं तो वो क्या करेंगे, शिक्षा की व्यवस्था, छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों हेतु शिक्षा का प्रावधान था इसमें, ठीक है। इसको भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। इसके अलावा मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं पूछता है, तो सोवियत रूस, ठीक है, कहाँ से लिए गए पूछता है, तो सोवियत रूस, सोवियत रूस। जिसने भी तैयारी की है, इतना अगर यहां से क्वेश्चन पूछ गया तो किसी का गलत नहीं होगा। लेकिन अगर किस्मत बहुत ज्यादा खराब रही तो वो उसके अंदर का पार्ट पूछ देता है, आर्टिकल पूछ देता है, ठीक है। कभी कभी तो मैं इसमें एक आध की पॉइंट बताऊंगा आपको, तो आप क ख ग घ न च छ ज झ करके लिखना है, ठीक है। तो पहला मूल कर्तव्य अगर आपसे मतलब जो इंपोर्टेंट है वो पूछेगा तो इसको ध्यान रखना। इसमें देखो अगर ये पूछता है कभी संविधान के पालन करने की बात, यानी कौन सा मूल कर्तव्य संविधान पालन, इसके अलावा राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान के आदर की बात करता है, ठीक है। राष्ट्र ध्वज प्लस राष्ट्रगान का आदर, ठीक है, इसकी ही बात करता है तो वो कौन सा हो जाएगा, पहला, यानी क वाला, क लिख दो, ठीक है, यानी मूल कर्तव्य क, ठीक, इसकी बात करता है। ख वाला अगर पूछेगा कभी आपसे तो ध्यान रखना, इसमें हमारे देश के जो आजाद जिसने हमें किया है स्वतंत्र, उच्च आदर्शों को दिल में समाये रहना है, उच्च आदर्शों को, उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रहना है। इसका मतलब हृदय में रखना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जिसने इस देश को आजाद कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, यानी स्वतंत्रता संग्राम में, उन आदर्शों को हमने अपने हृदय में क्या करना है, बसाना है, इसकी बात कही गई है दूसरे में। तीसरे में पूछेगा, ये बहुत आता है, इसको स्टार लगा देना है, ठीक है। कौन सा मूल कर्तव्य भारत की प्रभुता, एकता व अखंडता की बात करता है, एकता व अखंडता की बात करता है, तो ये इक्यावन का ये हो जाएगा, ठीक है, ग वाला, तीसरा वाला। घ वाला अगर आपसे पूछता है तो ये भी इंपोर्टेंट है, देश की रक्षा व राष्ट्र सेवा की बात करता है, ठीक है, देश की रक्षा करेंगे वह आह्वान किए जाने पर राष्ट्र सेवा करेंगे, यानी बुलाए जाने पर क्या करेंगे, राष्ट्र की सेवा करेंगे। ये क्या हो गया, घ हो गया। इसके बाद आता है ङ वाला, ठीक है, यानी पांचवा मूल कर्तव्य। तो इसमें क्या कहा गया है बच्चों, जो हमारी समरसता है, हमारी समान भाईचारे की भावना है, या ऐसी प्रथा जो महिलाओं के सम्मान के खिलाफ उसका हम त्याग करेंगे, ठीक है। यानी समरसता लिखो, समरसता मतलब एक प्रकार की एकता जो हमारी ये है, ठीक है। इसके अलावा समान भ्रातृत्व यानी भाईचारा, समान भ्रातृत्व व ऐसी प्रथा का त्याग, तीसरा लिखो, ऐसी प्रथा का त्याग जो महिला सम्मान के विरुद्ध हो, ऐसी प्रथा त्याग जो महिला या स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, जो महिला सम्मान के विरुद्ध हो, ठीक है, सम्मान के विरुद्ध हो। तो इस चीज की जो बात करता है वो कौन सा है, नौ वाला, ठीक है, क ख ग घ ङ। इसके बाद च, च वाला जो आता है बच्चों वो क्या आता है, इसमें सामसिक संस्कृति की बात कही गई है, यानी हमारी जो भारत की संस्कृति है, जो विविधता है, उसका हम संरक्षण करेंगे, उसका सम्मान करेंगे। सामसिक संस्कृति की बात किस वाले में करता है, ये चौ में करता है, ठीक है। छ में करता है, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, प्राकृतिक पर्यावरण की बात, प्राकृतिक पर्यावरण, यानी हम प्राकृतिक जो हमारा पर्यावरण है, यानी इसके अंदर क्या आएगा, वन, झील, नदी, नदियां, ठीक है, या प्राणी के प्रति रक्षा, प्राणी, प्राणियों के प्रति दया भाव, ठीक है, प्रति दया भाव की बात जो करता है वो कौन सा करता है, च छ वाला करता है। इतने से आपका जो होगा काम बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद एक ज लिख लो जिसमें हमारा वैज्ञानिक दृष्टिकोण और मानववाद की बात करता है, वो वाला देख लीजिए, लिखिए। इसके बाद देखिए च छ ज लिखो, ये भी बहुत आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, ठीक है। इसके अलावा मानववाद, मानवतावाद जो ह्यूमन के बारे में सोचता है, ठीक है, यानी वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाएंगे, मानवतावाद की बात करेंगे, वो ज्ञानार्जन की बात करेंगे, ठीक है। ये कौन सा कहा गया है, ज में कहा गया, बस इसका ज्ञानार्जन इतना छोड़ दो। फिर इसके अलावा जो दो तीन है वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट वाला मैंने आपको बता ही दिया, वो आपका हो जाएगा। एक झ वाला आपका लास्ट वाला लिख लो, ज झ झ लास्ट से पहले वाला, सार्वजनिक संपत्ति को हम सुरक्षित रखेंगे, ठीक है, यहाँ लिख लो, जो हमारी पब्लिक प्रॉपर्टी है, सार्वजनिक संपत्ति, उसको हम क्या रखेंगे, सुरक्षित रखेंगे, ठीक है। इसके बाद जो आपका आता मूल कर्तव्य के बाद महान्यायवादी लिख लीजिए हेडिंग, ठीक है। अब आपका पांच सात मिनट में मैं इसको खत्म कर देता हूं फटाफट, क्योंकि आपके दो तीन टॉपिक आज भी कवर हो जाएंगे, ठीक है। तीसरा लिखो आप लोग महान्यायवादी, महान्यायवादी। देखो सबसे पहले पूछता है इसका अनुच्छेद कौन सा है, आर्टिकल 76, ठीक है। महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है पूछेगा, तो बता देना राष्ट्रपति करता है, ठीक है। ये होता कौन है, ये भारत सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, ठीक है। यानी विधि परामर्श जो भारत सरकार लेती है वो किससे लेती है अपने आप में, विधि अधिकारी है महान्यायवादी से, ठीक है। इसका जो कार्यकाल होता है वो कब तक होता है बच्चों, कोई फिक्स नहीं है, यानी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहता है, ठीक है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, ठीक है, यानी राष्ट्रपति जब तक चाहे। ये ऐसा व्यक्ति होता है जिसको भारत के न्यायालयों में, भारत के अंदर जितने भी न्यायालय हैं वहां सुनवाई का अधिकार, ठीक है, भारत के क्षेत्र में, भारत के न्यायालयों में कितने भी न्यायालय हैं, न्यायालयों में इसको क्या है बच्चों, सुनवाई का अधिकार है, सुनवाई का अधिकार है, ठीक है। इसके अलावा ये एक ऐसा व्यक्ति है जो भारत की संसद में क्या कर सकता है, बैठ सकता है और उसकी कार्यवाही में भाग ले सकता है, ये ध्यान रखना है इसको, ठीक है। यानी ये भारत की जो पार्लियामेंट है संसद को संबोधित करने का अधिकार है, जबकि वहां का मेंबर नहीं होता है, ठीक है। लिखो संसद में दोनों सदन आ जाएंगे, ठीक है, संसद को संबोधित करने का अधिकार। अब आप कहोगे सर इससे क्या क्वेश्चन क्वेश्चन क्या पूछता है पता है? इनमें से कौन सा एक पदाधिकारी ऐसा होता है जो संसद के सदनों को संबोधित कर सकता है लेकिन उसका सदस्य नहीं होगा, ठीक है, ये पार्लियामेंट का सदस्य नहीं होता, नोट करके ब्रैकेट में लिखो संसद का सदस्य नहीं होता है। अब पता लगा वहां संसद के सदस्य कर, अब सदस्य नहीं है तो वोटिंग वोटिंग कुछ नहीं करेगा, बट कार्यवाही में भाग लेकर संसद को क्या कर सकता है, एड्रेस कर सकता है और भारत के न्यायालयों में सुनवाई कर सकता है। कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, नियुक्ति राष्ट्रपति करता है आर्टिकल 76 में, यानी भारत सरकार का सबसे बड़ा क्या होता है, विधि सलाहकार होता है, ठीक है। इसके बाद जो आता है आपका महाधिवक्ता आता है, वो राज्य के अंदर होता है, ठीक है। फोर्थ लिखो आपको महाधिवक्ता, महाधिवक्ता, ठीक है। महाधिवक्ता की नियुक्ति जो होती है बच्चों आर्टिकल नंबर 165 के तहत होती है। नियुक्ति कौन करता है इसकी? नियुक्ति ये करता है बच्चों राज्यपाल, ठीक है, राज्यपाल। और ये कौन होता है? राज्य सरकार का, राज्य सरकार का प्रथम विधि अधिकारी, का प्रथम मतलब वकील समझ लो, ठीक है, विधि अधिकारी, विधि परामर्शदाता अगर कोई होता है पूछेगा तो कौन होता है? महाधिवक्ता। यानी राज्य सरकार को क्या करता है? कानूनी सलाह देता है। अगर कभी पूछेगा राज्य सरकार को कानूनी सलाह, ब्रैकेट में लिखो कानूनी सलाह कौन देता है पूछेगा कानूनी सलाह, तो आपका आंसर क्या हो जाना चाहिए? महाधिवक्ता, ठीक है। यहीं पे एक क्वेश्चन और लिख लो आपका, इसको महाधिवक्ता को बोलते हैं एडवोकेट जनरल, ठीक है, कंफ्यूज हो जाएगा, लिखो एडवोकेट जनरल लिख देना इसके ब्रैकेट में। और ऐसी एक और पद भी होता है उसको बोलते हैं क्या, सॉलिसिटर जनरल, इसमें कंफ्यूज मत होना, सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। ये भी क्या होता है बच्चों, विधि कानूनी सलाहकार होता है, जो भी पेपर में आएगा या ये आएगा या वो आएगा, कानूनी जो भी टर्मोलॉजी आएगी आप समझ जाना, ठीक है। सॉलिसिटर जनरल लिखिए या एडवोकेट जनरल, दोनों ही कानूनी सलाहकार अपने आप में आंसर लगा के आ जाना। और अंतिम टॉपिक जो आपका आता है आज का पांचवें नंबर का टॉपिक, वो लिख लीजिए आप लोग, वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग। क्वेश्चन क्या पूछता है, वित्त आयोग का वर्णन किस अनुच्छेद में है? पहला आर्टिकल नंबर 200 में इसका वर्णन है, ठीक है। सदस्य पूछेगा पांच होते हैं, एक अध्यक्ष प्लस चार अन्य इसमें क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, ठीक है। नियुक्ति कौन करता है प्रत्येक पांच वर्ष में? राष्ट्रपति। कौन करेगा नियुक्ति? राष्ट्रपति। कितने समय में? पांच वर्ष में, ठीक है, प्रत्येक पांच वर्ष में। पहला वित्त आयोग कब गठित हुआ पूछेगा? उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। कौन था इसका अध्यक्ष पूछेगा पहले वित्त आयोग का, तो आपका आंसर हो जाएगा कौन सा पहले वित्त आयोग का, केसी नियोगी, ठीक है, केसी नियोगी, के सी नियोगी हो जाएगा, ठीक है। पहला अध्यक्ष कौन था? केसी नियोगी। वर्तमान में कौन सा वित्त आयोग चल रहा है पूछेगा, वर्तमान में कौन सा वित्त आयोग चल रहा है पूछता है, तो 2020 से 26 तक इसका, 25 तक इसका कार्यकाल है। वर्तमान में बच्चों 15वां वित्त आयोग चल रहा है, एन के सिंह इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। 15वां अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह, अध्यक्ष एन के सिंह, ठीक है, एन के सिंह इसके अध्यक्ष हैं। और इसका काम क्या होता है? केंद्र, काम लिखो, केंद्र व राज्य की वित्तीय स्थिति पर कार्य करता है। केंद्र प्लस राज्य के वित्तीय मामले पर कार्य करता है, ठीक है, यानी ये पंचायतें नहीं आती इसके अंदर, ठीक है। और ऐसे ही लास्ट जो आता है आपका राज्य वित्त आयोग आता है, यहीं पे लिख लो आप एक पॉइंट डाल के राज्य वित्त आयोग, इसका आर्टिकल लिख लो, राज्य वित्त आयोग, ठीक है। ये है बच्चों 243, यानी 243 का ज झ ज झ, ठीक है, 243 का झ, ए बी सी डी में जो भी हो रहा होगा झ में देख लेना। इसमें राज्य वित्त आयोग का प्रावधान है। और ये क्या काम करता है राज्य वित्त आयोग? इसकी नियुक्ति करता है राज्यपाल, लिखो राज्यपाल इसकी क्या करेगा? नियुक्ति करेगा। और इसका जो काम है पंचायत व जो नगर पालिका है उनके वित्तीय स्थिति के पे काम करता है, ठीक है। तो लिखो पंचायत प्लस नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति की पुनर्समीक्षा करता है, यानी एक प्रकार उनसे संबंधित ये काम करता है। तो ये थे आपके आज के पांच टॉपिक थे, ठीक है। तो मैं आपको इसको एंड कर दिया है। थोड़ी सी आपके आज जल्दबाजी में मैंने वीडियो बनाई, छोटी वीडियो होगी होगी, लेकिन दमखम पूरा दिखाना है, यानी पीछे नहीं हटना। मैं तो एक ही चीज कहूंगा, पीछे नहीं हटना है। एक महीने तक जितनी ताकत है उतना लगा दीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपकी समझ आ गई होगी और आप लोग इसको सही तरीके से अगर आप रिवाइज कर लेंगे तो काफ़ी एक महीने में के अंदर आपका अच्छा खासा क्या हो जाएगा, GS वाला पोर्शन तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग फिर नेक्स्ट टाइम देखेंगे अगला वीडियो जो है, आप इसको सही तरीके से रिवाइज कर लेना है, ठीक। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.